हेलो बच्चों, आज का टॉपिक जो है हमारा that is birth control methods. Birth control methods को क्या बोलते हैं? कॉन्ट्रासेप्टिव मेथड्स, ठीक है, या कॉन्ट्रासेप्शन, यानी कि birth control आप समझ रहे हो कि मतलब अगर जो कपल है उस उनको बच्चा नहीं चाहिए, है ना, अगर चाहिए तो उसको बोलते हैं कंसीव करना या कंसेप्शन, ठीक है। जो लेडी है if she gets pregnant तो हम कहते हैं कि उसने कंसीव किया है या कंसेप्शन हुआ है। लेकिन अगर वो ऐसा नहीं चाहते हैं, है ना, कंसेप्शन का उल्टा क्या होगा? कॉन्ट्रासेप्शन, राइट। तो कॉन्ट्रासेप्शन का मतलब है birth control, और इसके लिए जो भी तरीके यूज़ किए जाते हैं उनको कॉन्ट्रासेप्टिव मेथड्स कहते हैं या birth control methods कहते हैं, ठीक है। तो ये बहुत अलग-अलग तरह के इसमें मेथड्स हैं, कुछ टेम्प्रेरी मेथड्स हैं, कुछ परमानेंट मेथड्स हैं। लेकिन उससे पहले थोड़ा सा अगर हम ये इस पे ध्यान दें कि कोई भी कॉन्ट्रासेप्टिव मेथड जो है वो कैसा होना चाहिए, है ना। birth control के लिए जो भी मेथड यूज़ करे कोई, it should be user friendly, है ना, it should be easily available in the market, effective होना चाहिए, यानी कि उसमें कोई भी रिस्क नहीं रहना चाहिए फेलियर का। Then it should be reversible, ठीक है, because, uh, जैसे जो पेरेंट्स हैं, मान लो उनको दो तीन साल के लिए बच्चा नहीं चाहिए, उसके बाद चाहिए, तो it should be reversible also, and it should not interfere with the sexual act और desire of the user. So ये उसमें क्वालिटीज़ होनी चाहिए जो भी कोई कॉन्ट्रासेप्टिव मेथड होता है। Now different methods हैं इसमें हमने आपको कहा, तो पहले हम करेंगे जो टेम्प्रेरी मेथड्स हैं। टेम्प्रेरी और परमानेंट में क्या डिफरेंस है? देखो टेम्प्रेरी मेथड कौन से होंगे जिसमें जैसे अभी मैंने कहा कि जैसे कोई कपल है उसको, अ, बच्चा नहीं चाहिए, मान लीजिए दो साल तीन साल, है ना, तो वो उस दौरान वो इन मेथड्स को यूज़ कर सकता है, ठीक है। These are all temporary methods. और परमानेंट मेथड क्या होगा कि जब कपल को हमने कहा उसके मान लीजिए दो बच्चे हैं और आगे उसको अब चाहिए ही नहीं, मतलब बच्चे, है ना, सो ऐसा कपल जो है it can go for permanent method या सर्जिकल मेथड। तो पहले ले लेते हैं टेम्प्रेरी मेथड्स। टेम्प्रेरी मेथड्स में भी आगे फिर फर्दर क्या है, देखो नेचुरल मेथड्स हैं, बैरियर मेथड्स हैं, केमिकल मेथड्स हैं, आईयूडीज़ हैं या ओरल कॉन्ट्रासेप्टिव्स हैं या फिर इंजेक्शंस एंड इम्प्लांट्स हैं। ये सब टेम्प्रेरी हैं और इसमें पहले ले लेते हैं हम नेचुरल मेथड या ट्रेडिशनल मेथड।
नेचुरल से मतलब है कि जिसमें कोई भी आर्टिफिशियल चीज़ यूज़ नहीं की जाएगी, ठीक है। सो, इसमें भी अब देखिए आप तीन तरीके हैं। फर्स्ट is, अब जैसे हम कह रहे हैं कि ये नेचुरल है ना, तो यानी कोई भी आर्टिफिशियल चीज़ कुछ भी नहीं यूज़ करेगा जो कपल है, तो फिर कैसे रोक सकते हैं हम कंसेप्शन को। पहला है पीरियोडिक एब्स्टिनेंस, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट पॉइंट है। एब्स्टिनेंस का मतलब होता है दूर रहना उस चीज़ से, है ना। यानी कि इसमें आप देखिए कि जो कपल है, अभी हमने मेंस्ट्रुअल साइकिल किया है फीमेल्स में, और मेंस्ट्रुअल साइकिल में आपको पता है कि जो एग रिलीज़ होता है वो कब होता है, लगभग 12 से 14 दिन के बीच में, है ना, जो साइकिल का ट्वेल्थ टू फोर्टीन्थ डे है। लेकिन फिर भी उसको थोड़ा थोड़ा और एक्सटेंड कर दें क्योंकि एग्जैक्ट हम नहीं कह सकते, तो मान लीजिए हम 10 से 17 दिन के बीच का पीरियड ले लेते हैं, ठीक है। जो मेंस्ट्रुअल साइकिल का 10 से 17 दिन का जो पीरियड है, एक हफ्ते का लगभग ये पीरियड है ना, इस दौरान हम कह रहे हैं कि एग रिलीज़ हो सकता है ओवरी में से। तो उस दौरान जो है क्या है कि इंटरकोर्स ना किया जाए, है ना, या कॉइटस या इंटरकोर्स एक ही चीज़ है, या सेक्सुअल एक्ट जो है, है ना, उसको उसको अवॉइड किया जाए, उससे दूर रहा जाए, है ना, एब्स्टिनेंस। और इस पीरियड को फर्टाइल पीरियड कहते हैं, ये जो एक हफ्ते का पीरियड होता है फीमेल्स में, क्योंकि इस दौरान एग आता है ओवरी से, तो इस दौरान अगर इंटरकोर्स किया जाएगा तो स्पर्म्स जो हैं they may fertilize the egg, है ना, और कंसेप्शन होने का चांस रहता है। तो इसलिए इस दौरान जो है एब्स्टिनेंस की जाए, या हम कहें कि सेक्सुअल इंटरकोर्स से दूर रहा जाए, ठीक है। तो ये नेचुरल मेथड है एक। सेकंड is coitus interruptus, है ना, इंटरप्ट करना या विड्रॉल। कहने का मतलब है जो सेक्सुअल एक्ट है उस दौरान जो मेल पार्टनर है अगर वो इजैकुलेशन ना करे वेजाइना में, है ना, यानी कि if he withdraws the penis from the vagina, ejaculation से पहले ही हटा ले, तो क्या होगा, स्पर्म्स जो हैं वेजाइना में नहीं एंटर होंगे, है ना। इनसेमिनेशन उसी को कहते हैं ना, that is entry of sperms into the vagina, तो वो नहीं होगा तो नेचुरली फर्टिलाइजेशन के चांस नहीं रहते हैं, ठीक है। ये जो नेचुरल मेथड्स हैं इनका यही प्रिंसिपल है कि they avoid the chance of sperms and ovum meeting. इसमें स्पर्म और ओवम जो है उनको मीट नहीं होने देना है। Then third, इसी में देखिए नेचुरल मेथड में ही है ये भी, <clears throat> this is called lactational amenorrhoea. अब ये टर्म थोड़ी सी मुश्किल है, इसको शॉर्ट में एल ए एम कह देते हैं। लैक्टेशन क्या बताया था आपको, रिलीज ऑफ मिल्क, है ना, from mammary glands after birth of child, उसको लैक्टेशन कहा था। और एमेनोरिया होता है एब्सेंस ऑफ मेंस्ट्रुएशन, है ना।
ए लगा हुआ है ना पीछे, मिनोरिया के पीछे ए लग गया, means absence of menstrual cycle. तो ऐसा कब होता है? देखिए मेंस्ट्रुअल साइकिल कब बंद रहती है? एक तो रहती है ड्यूरिंग जो जेस्टेशन पीरियड होता है नाइन मंथ्स का, है ना, उस दौरान मेंस्ट्रुअल साइकिल नहीं चलती है, ये बड़ा इंपॉर्टेंट पॉइंट है। और उसके बाद चाइल्ड बर्थ के बाद भी पाँच छः महीने तक अगर लैक्टेशन हो रही है, है ना, मदर जो है वो ब्रेस्ट फीडिंग कर रही है चाइल्ड को, तो उस दौरान भी मेंस्ट्रुएशन नहीं होती है। It refers to absence of menstruation during the period of intense lactation following parturition, है ना। पार्चुरेशन होता है चाइल्ड बर्थ, और उसके बाद हम कह रहे हैं कि उसके बाद अगर लैक्टेशन हो रही है, है ना, मिल्क रिलीज़ हो रहा है माँ में और वो ब्रेस्ट फीडिंग कर रही है, तो इस दौरान मेंस्ट्रुएशन नहीं होती है, यानी कि ओव्यूलेशन नहीं होती है, एग रिलीज़ नहीं होता है। तो कहने का मतलब है इस पीरियड में अगर सेक्सुअल इंटरकोर्स किया जाए तो नेचुरली फर्टिलाइजेशन के चांस कम होते हैं, क्योंकि ओव्यूलेशन नहीं हो रहा है ना, एग आ ही नहीं रहा है यूट्रस में, ठीक है। So this is called lactational amenorrhoea या लैम, एल ए एम। तो ये तो थे नेचुरल मेथड्स, ठीक है। उसके बाद आते हैं हम बैरियर मेथड्स पे। बैरियर क्या होता है आपको पता ही है, है ना, दो चीज़ों को जैसे मिलने से रोकना, कोई बीच में बैरियर लगा देना, तो इस केस में वही किया जाता है। और बैरियर मेथड्स के बारे में आपको बता दें कि these can be used by both males and females, दोनों के लिए ये होते हैं। जैसे कि पहला इसमें आ जाएगा कॉन्डम्स। कॉन्डम्स जो हैं रबर के बने होते हैं या लेटेक्स शीथ के बने होते हैं, कैप लाइक स्ट्रक्चर होती है। जैसे मेल्स जो हैं वो पीनिस को कवर करते हैं इससे, ताकि जब इजैकुलेशन हो तो अगेन जो स्पर्म्स हैं वो वेजाइना में एंटर ना करें, ठीक है। सो these are, इनको पहना जाता है before the sexual act. And females में there are condoms for females also, और उनको कहते हैं femidoms. Female condoms are known as femidoms. और इन कॉन्डम्स का यहाँ पे आप ये देख सकते हैं, male condom it looks like this, female condom looks like this. And इनकी एक और जो बेनिफिट है इनका, एक तो ये फर्टिलाइजेशन होने से तो रोकेंगे ही, दूसरा it protects against S T Ds, that is sexually transmitted diseases and AIDS also, ठीक है। सो ये भी इनका एक एडिशनल बेनिफिट है। कॉन्डम्स के अलावा cervical caps, diaphragms and vaults, now these are for females only, ठीक है, and they are Inserted into female reproductive tract, यानी कि जो वेजाइना के थ्रू इनको यूट्रस का जो नेक पोर्शन सर्विक्स आपको कहा था उसमें इंसर्ट किया जाता है। ये कुछ इस तरह के दिखते हैं, देखिए diaphragm, cervical cap, vault cap, है ना। इनको सर्विक्स में, यूट्रस का जो नेक पोर्शन है वहाँ पे या वेजाइना के थ्रू वहाँ इंसर्ट कर दिया जाता है ताकि नेचुरली ये रोक देंगे रास्ता स्पर्म्स का, है ना। स्पर्म्स जो हैं वो यूट्रस में एंटर नहीं कर पाएँगे। सो, ये हो गए बैरियर मेथड्स, ठीक है। These are for both males and females. Then comes next is chemical methods. Now chemical methods जो हैं, अब इसमें नाम ही बता रहा है कि ये कोई केमिकल है जो कैसा केमिकल है, it is a spermicide, means which kills the sperms, right. जैसे आपने पहले इंसेक्टिसाइड वर्ड सुना होगा, तो जो इंसेक्ट्स को मारने की दवाई होती है, है ना, या हर्बिसाइड्स, वीडीसाइड्स, वीड्स को ख़त्म करने के लिए, उसी तरह the chemicals which kill sperms, they are called spermicides and these are available in the form of creams, jellies के रूप में ये मिलती है। और इस क्रीम या जेली को जो है फीमेल्स वेजाइना में अप्लाई कर देती हैं बिफोर इंटरकोर्स। उससे क्या होगा कि जब स्पर्म्स एंटर करते हैं वेजाइना में तो they are killed by this cream, है ना। और इनमें होता क्या है, देखिए एक्चुअली इनमें, इन क्रीम्स में जो स्पर्मिसाइड है वो क्या है, वो केमिकल्स क्या हैं, lactic acid, citric acid, boric acid, zinc sulphate and potassium permanganate, ठीक है। ये केमिकल्स रहते हैं उसमें एंड these are all, आप देख रहे हैं इनको एसिडिक है ना ये, तो ये जो हैं they kill the sperms, right. So spermicides can be used by the female. Then next is IUDs, this is very important, intrauterine devices. और जाहिर सी बात है इनको कौन यूज़ करेगा, फीमेल यूज़ करेगी, because these are uterine devices, यानी कि, और वो भी इंट्रा है ना, within the uterus, these are kept within the uterus. इसको जो है फीमेल्स जैसे डॉक्टर्स की मदद से इसको इंसर्ट किया जाता है यूट्रस में, और जब तक आप कॉन्ट्रासेप्शन चाहते हैं तब तक इनको वहीं रहने दिया जाता है, ठीक है। एंड these devices कैसे दिखते हैं ये, यहाँ पे आप देख सकते हैं इस तरह से। This is copper T जिसको कहते हैं ना, टी शेप में है because ये, इसलिए इसको कॉपर टी कहते हैं। ये भी इसी तरह का मल्टी लोड 375 इसको कहते हैं। तो ये इसको यूट्रस में रख दिया जाता है, तो it again blocks the sperms and kills them. So जो इंट्रा यूट्रिन डिवाइसेस हैं या आईयूडीज़ हैं, अब ये भी दो तीन तरह के होते हैं।
एक होते हैं कौन से? कॉपर रिलीजिंग, ऐसे आईयूडीज़ जो कॉपर रिलीज करते हैं, तो उनका नाम ही है copper T, copper seven, multi load three seven five and ParaGard. ये चार नाम हैं जिसमें से आप दो तीन याद रख सकते हो। These are some of the copper releasing IUDs, ठीक है, इंट्रायूट्रिन डिवाइसेस हैं ये जो कॉपर रिलीज करते हैं। दूसरी कैटेगरी होती है हार्मोन रिलीजिंग आईयूडीज़ की, ठीक है, इन ऐसे इंट्रायूट्रिन डिवाइसेस हैं ये जो कॉपर नहीं रिलीज़ करते, ये क्या रिलीज़ करते हैं? हार्मोन। और हार्मोन कौन सा करेंगे? प्रोजेस्टेरोन, ठीक है। तो एग्जाम्पल या नाम क्या है इनके, जैसे एल एन जी ट्वेंटी या मिरीना, ठीक है, ये दो नाम आप याद रख सकते हो। ये, ये भी आई यू डीज़ हैं, लेकिन ये क्या रिलीज़ करते हैं? हार्मोन, ना कि कॉपर, ठीक है। और थर्ड जो है एक और एग्जाम्पल है, that is, uh, lips loop, ये भी एक इंट्रायूट्रिन डिवाइस ही है जो नॉन मेडिकेटेड होता है। तो ये कुछ जो नाम हैं, कई बार ये भी पूछ लेते हैं, तो आपने याद रखने हैं। कॉपर रिलीज़ करने वालों में तो आ ही रहा है ना copper T, copper seven, multi load three seven five. Hormone release करने वाले जो हैं they are L N G twenty and Mirena. Now how these I U Ds they prevent contraception, ये जो इंट्रायूट्रिन डिवाइसेस हैं कैसे ये birth control करते हैं, है ना। देखिए यहाँ पर पहला है कि by increasing phagocytos-, phagocytosis of sperms, है ना, स्पर्म्स जो हैं they are killed, ठीक है, within the uterus. Then by suppressing their motility and fertilizing ability by releasing copper ions, ठीक है, जो कॉपर आयंस रिलीज कर रहे हैं ये, उनसे क्या होता है, स्पर्म की मोटिलिटी यानी कि उसकी मूवमेंट पे फ़र्क पड़ता है और उसकी फर्टिलाइजिंग एबिलिटी पे भी। और थर्ड है कि जो आई यू डीज़ ये जैसे जो हार्मोन रिलीज़ करते हैं उससे होता क्या है कि यूट्रस जो है it becomes unsuitable for implantation and the cervix, वही neck of the uterus, it becomes hostile to the sperms, ठीक है, स्पर्म्स के लिए कंडीशंस जो हैं वो ठीक नहीं रहती हैं। प्लस इम्प्लांटेशन, अगर मान लो हो भी जाए फर्टिलाइजेशन तो जो जाइगोट होता है वो इम्प्लांट नहीं हो पाता है यूट्रस में, ठीक है, इन हार्मोन्स के कारण, प्रोजेस्टेरॉन बेसिकली। सो ये कुछ एक आई यू डीज़ थी जो कि हमने कहा फीमेल्स यूज़ कर, उनके द्वारा यूज़ होंगी and these are one of the most widely accepted methods of contraception in India, ठीक है। और जैसे मैंने कहा जब तक बच्चा ना चाहे तब तक वो अपने यूट्रस में इसको लगा के रख सकते हैं, दो साल, तीन साल, चार साल, जब तक भी।
So now next is oral contraceptives. Oral means related to mouth, है ना, यानी कि जो मुंह से ली जाती हैं दवाइयाँ। ओरल कॉन्ट्रासेप्टिव्स क्या हैं? ऐसी पिल्स जो खाई जाती हैं, ठीक है। Now these pills, contraceptive pills इनको कहा जाता है, and these are used by females. और इनका भी काम कैसे करती हैं ये पिल्स जो हैं, दे इनहिबिट ओव्यूलेशन, ठीक है, ओव्यूलेशन नहीं होने देंगी, एग रिलीज नहीं होने देती हैं ओवरी से। तो इनमें भी एक्चुअली इन ओरल पिल्स में भी कौन सा हार्मोन होता है, या तो प्रोजेस्टेरॉन होगा, ठीक है, या फिर प्रोजेस्टेरॉन और एस्ट्रोजन का कॉम्बिनेशन होगा। ये बड़ा इंपॉर्टेंट पॉइंट है, ये भी पूछते हैं कई बार। इन गोलियों में, इन पिल्स में क्या होता है, या तो प्रोजेस्टेरॉन हार्मोन होता है या फिर प्रोजेस्टेरॉन और एस्ट्रोजन दोनों हार्मोन्स का कॉम्बिनेशन होता है। So these tablets they are to be taken for 21 days, हर महीने, जैसे मेंस्ट्रुअल साइकिल देखना पड़ता है इसमें, और मेंस्ट्रुएशन जब शुरू होती है उसको पहला दिन काउंट करते हैं, तो मतलब 21 दिन के लिए ये लेनी पड़ती हैं। उसके बाद क्या होगा, हफ्ते का ब्रेक आ जाएगा, उसमें मेंस्ट्रुएशन होता है, फिर दोबारा अगले महीने फिर से 21 दिन के लिए खानी होती हैं। इसी तरह से जब तक कि आप कॉन्ट्रासेप्शन चाहते हैं तब तक इनको खाना पड़ता है। और एग्जाम्पल जो है इनका, जैसे माला डी, सहेली, है ना, ये नाम सुने होंगे आपने, एड्स भी इन पे बन, बनी थी जैसे अवेयरनेस के लिए। इनमें से सहेली जो है, ये जो कॉन्ट्रासेप्टिव पिल है, इसके बारे में थोड़ा सा, क्योंकि ये this is developed by Lucknow में जो सेंट्रल ड्रग रिसर्च इंस्टीट्यूट है, सी डी आर आई, उसने बनाई है ये। और इसकी खासियत ये है कि ये वीकली पिल है। जैसे हम कह रहे हैं कि ज़्यादातर तो पिल्स जो होती हैं वो रोज़ खानी पड़ती हैं इक्कीस दिन के लिए, है ना, हर महीने। लेकिन ये जो है this is a once a week pill, ये हफ्ते में एक बार ही लेनी पड़ती है। और इसमें जो नॉन स्टेरॉइड यूज़ हुआ है एक, उसका नाम अगर आप याद रख सकें, सेंटक्रोमैन, सेंटक्रोमैन, है ना। So these are oral contraceptives, ठीक है, जो दवाइयाँ खाई जाती हैं, कहने का मतलब। और फिर आते हैं नेक्स्ट जो मेथड है वो है इंजेक्टेबल्स एंड इम्प्लांट्स। ये थोड़ा सा अभी उतना कॉमन नहीं है मेथड, थोड़ा नया है, प्लस शहरों में आप कह लीजिए ज़्यादा यूज़ होता है, महंगा भी है क्योंकि ये ज़्यादातर तो आई यू डीज़ या ओरल कॉन्ट्रासेप्टिव्स यूज़ होते हैं इंडिया में। बट ये भी इसमें क्या है, या तो पहला है इंजेक्टेबल्स का मतलब इंजेक्शन, है ना, यानी इसी हार्मोन के प्रोजेस्टेरॉन या एस्ट्रोजन दोनों कॉम्बिनेशन है ना, वो इंजेक्शन के थ्रू दिया जाएगा। और हर तीन महीने में ये इंजेक्शन लेना पड़ता है, ठीक है। कहने का मतलब है अगर आप गोलियां नहीं खाना चाहते, अगर आप आईयूडीज़ भी नहीं लगवाना चाहते, तो आप क्या कर सकते हो, हर तीन महीने में इंजेक्शन ले सकते हो। या फिर there is implants. Implants जो हैं ये क्या होते हैं, सब क्यूटेनियस इम्प्लांटेशन, यानी कि स्किन के नीचे, क्यूटेनियस होता है स्किन, स्किन के नीचे इनको लगा दिया जाता है। ये कुछ इस तरह के दिखते हैं, ये देखिए माचिस की तीलियों जैसे, और स्किन के नीचे इनको लगा देते हैं और ये धीरे धीरे वही हार्मोन रिलीज़ करते रहेंगे, प्रोजेस्टेरॉन जो है, ठीक है, लगभग पाँच सालों के लिए। देखिए one implant is effective for about five years, right. तो ये भी एक लंबे टाइम के लिए और इजी मेथड है कि एक बार आपने लगा दिया स्किन के नीचे और बस कुछ करने की ज़रूरत नहीं है, ये खुद ही हार्मोन आपके ब्लड में रिलीज़ करता रहता है, इम्प्लांट्स, राइट। तो ये तो थे कुछ डिफरेंट मेथड्स जो कि टेम्पररी birth control के लिए यूज़ किए जा सकते हैं। और फिर आता है एक इमरजेंसी कॉन्ट्रासेप्टिव, इमरजेंसी या मॉर्निंग आफ्टर पिल्स कहते हैं इनको। एक्चुअली ये कब यूज़ करते हैं, जब इमरजेंसी हो, मतलब मान लीजिए अगर अनप्रोटेक्टेड इंटरकोर्स किया है किसी ने, यानी कि बिना कुछ यूज़ किए, कोई कॉन्डम या कोई भी बैरियर या स्पर्मिसाइड कुछ भी यूज़ नहीं किया था, तो उसके बाद विद इन सेवेंटी टू आवर्स, है ना, अगर आप ये पिल ले लेते हैं तो उससे भी कॉन्ट्रासेप्शन या birth control किया जा सकता है। सो, या फिर जैसे किसी का मान लीजिए रेप हुआ हो तो उस केस में भी विद इन सेवेंटी टू आवर्स अगर इन पिल्स को ले लिया जाए तो अनवांटेड प्रेगनेंसी को रोका जा सकता है। तो एग्जाम्पल्स जो हैं ऐसी पिल्स के वो क्या हैं, आई पिल, पिल सेवेंटी टू या अनवांटेड सेवेंटी टू, ठीक है, because within seventy two hours ये लेने होते हैं। तो ये तो हुई इमरजेंसी के लिए, है ना। और अब आते हैं परमानेंट मेथड। Birth control का जो परमानेंट मेथड है वो क्या है, सर्जरी, सर्जिकल मेथड या उसको स्टेरिलाइजेशन मेथड भी कहते हैं, क्योंकि इससे जो है फर्टिलिटी ख़त्म हो जाती है। अब ये जो परमानेंट मेथड है it is for both men and women, दोनों के लिए ये होता है, कोई भी एक करा ले दोनों में से, ठीक है। <clears throat> अगर मेल्स कराना चाहें तो उनमें क्या करते हैं, देखिए it is called vasectomy in case of males.
Tomy means to cut, vas deferens, ठीक है। वास डिफरेंस अगर आपको याद हो, ये टेस्टिस थी और यहाँ से ये ट्यूब जो ऊपर जाती है वास डिफरेंस, इनको हमने कहा था, या वासा डिफरेंशिया, दो हो तो वासा डिफरेंशिया। तो स्पर्म्स इन्हीं के ज़रिए यहाँ ऊपर जाते थे ना, तो वास डिफरेंस को कट कर दिया जाता है। बेसिकली जो ट्यूब्स हैं ये देखिए, इनको कट कर देते हैं यहाँ से, इसका एंड यहाँ मोड़ के बांध देते हैं, इसका यहाँ बांध देते हैं, यहाँ पर भी ऐसे ही करते हैं, सो that sperms जो हैं वो यहाँ से आगे अब नहीं जा पाएंगे, ठीक है। तो this is called vasectomy. और फीमेल्स के केस में अगर फीमेल्स करवाना चाहें, ऑपरेशन बोलते हैं ना इसको, फैमिली प्लानिंग का ऑपरेशन बोलते हैं, तो उसमें इसको ट्यूबेक्टोमी कहेंगे। और ट्यूबेक्टोमी का मतलब है किसको काटा जा रहा है, फेलोपियन ट्यूब को। सो अगेन ये ओवरीज हैं, ओवरीज से एग निकल के फेलोपियन ट्यूब के ज़रिए यूट्रस तक पहुंचता था, लेकिन अब हमने इसमें क्या करते हैं कि फेलोपियन ट्यूब को कट कर देते हैं, ठीक है। यहाँ इस वाले को भी कट कर दिया, इसको भी कट कर दिया। इस डायग यहाँ आप थोड़ा सा और क्लियर है अगर आप इसमें देखना चाहें, ये देखिए fallopian tubes they are cut and tied, ठीक है। सो होगा क्या, एग यहाँ से नेचुरली यहाँ से आगे नहीं जा पाएगा, यूट्रस तक एग नहीं पहुँचेगा, तो फर्टिलाइजेशन के चांस ख़त्म हो जाते हैं, ठीक है। सो हस्बैंड वाइफ में से कोई भी एक ये करवा सकता है, हस्बैंड कराना चाहे तो उसको वैसेक्टोमी कहेंगे और वाइफ कराना चाहे तो उसको ट्यूबेक्टोमी कहते हैं। So both these are surgical methods, एक माइनर सी सर्जरी से ये किया जाता है, ठीक है। सर्जिकल मेथड या ऑपरेशन जिसको हम कहते हैं कि हम फैमिली प्लानिंग का ऑपरेशन कहते हैं इसको, ठीक है। So these are permanent methods. ऐसा करने से तो नेचुरली हमेशा के लिए you will be free from the tension, है ना, कि कहीं कंसेप्शन ना हो जाए। बट कुछ हद तक ये भी रिवर्सिबल होते हैं। कहने का मतलब अगर बहुत सालों बाद किसी को लगे कि नहीं they want a child, तो this can be reversed. कहने का मतलब फिर से ऑपरेट करना पड़ेगा, फिर से ऑपरेशन करके इसको फिर से ट्यूब को जोड़ना पड़ेगा, है ना। बट अदरवाइज़ ये परमानेंट मेथड है, जो चाहता है कि अब बच्चे नहीं चाहिए तो वो इसके लिए ऑप्ट कर सकते हैं। So these were birth control methods and one more topic here, that is MTP या मेडिकल टर्मिनेशन ऑफ प्रेगनेंसी। अब ये क्या चीज़ है देखिए, अगेन वेरी इंपॉर्टेंट, ये जितनी भी एब्रीवेशंस आ रही हैं इस चैप्टर में आपने उनको ध्यान से देखना है। MTP का मतलब क्या हुआ, medical termination of pregnancy. Termination का मतलब क्या होता है, ख़त्म करना, है ना। तो ये एक्चुअली क्या है, दिस इज़ वॉलंटरी टर्मिनेशन या इंटेंशनल, मतलब जो करवा के, खुद करवा के अबॉर्शन किया जाए। एक तो होता है ना जो नेचुरल अबॉर्शन हो जाता है, पता भी नहीं चलता है, लेकिन ये क्या है कि जब कोई कपल जो है वो जानबूझकर अबॉर्शन करवाए, ठीक है, तो उसको कहते हैं MTP। और क्यों करवाना चाहेगा कोई ऐसा? बिकॉज एक तो जैसे हमने कहा अनवांटेड प्रेगनेंसी अगर हो, मान लीजिए रेप की वजह से या अनप्रोटेक्टेड इंटरकोर्स की वजह से, तब जो है अबॉर्शन चाहते हैं लोग, ठीक है। सो या फिर कई बार क्या होता है कि प्रेगनेंसी जो है इट बिकम्स हार्मफुल। कई बार होता है ना कि बच्चे में कुछ ऐसा डिफेक्ट है या वो बच्चे, बच्चा ठीक नहीं है, उसका फॉर्मेशन ठीक नहीं हो रही है या मदर के लिए ख़तरा है, उस केस में भी MTP करवाना चाहते हैं लोग, ठीक है। तो यहाँ पर ये क्वेश्चन कई बार पूछते हैं, देखिए कि MTP अगर करवानी है तो it is safe up to 12 weeks of pregnancy. Nine months के पीरियड को मैंने आपको बताया था तीन भागों में बांटा जाता है। पहले तीन महीने फर्स्ट ट्राइमेस्टर, अगले तीन महीने सेकंड ट्राइमेस्टर और फिर लास्ट के तीन महीने जो है उसको थर्ड ट्राइमेस्टर कहते हैं। तो फर्स्ट ट्राइमेस्टर का मतलब है पहले तीन महीने, पहले तीन महीने का मतलब है बारह हफ्ते, है ना। तो बारह हफ्तों तक अगर अबॉर्शन करवा दिया जाए तो वो सेफ होता है। उसके बाद अगर आप कराना चाहो तो it is harmful, it may be harmful for the mother, right. तो ये भी इम्पॉर्टेंट है। और यहाँ पर ये हम पहले ही कर चुके हैं, दैट इज़ एमनियोसेंटेसिस जो टेक्निक हमने की थी, हमने कहा था इससे फीटस में जो एबनॉर्मेलिटीज़ हैं उनका पता लगाया जा सकता है, लेकिन इसका मिसयूज़ करते हैं लोग ये पता लगाने के लिए कि बेटा है या बेटी, और बेटी हो तो फिर गिरा देते हैं, वही अबॉर्शन करवा देते हैं, है ना। So majority of M T Ps are performed illegally, right. हालांकि इसके लिए जो कानून है वो बन चुका है and pre natal sex determination was banned in India in 1994। Pre natal means before birth, है ना। और जैसे अल्ट्रासाउंड वगैरह करा के पता लगा देते हैं ना लोग बच्चे के सेक्स के बारे में, बट इट वॉज बैंड 1994 में ही ये बैन हो चुका था, लेकिन फिर भी इलीगली कुछ लोग ऐसा करते रहते हैं। So this is MTP and जो हमने जितने भी birth control मेथड्स किए हैं इनको सभी को बहुत अच्छे से आपने कर लेना है। These are all very important, जो चाहे टेम्प्रेरी मेथड्स हों चाहे परमानेंट मेथड्स हों। So this is all for now. Thank you.